हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने IQZ6 Pro Android मुवाइल फोन में अगर आप जो है अपने मुवाइल फोन से कॉल करते हैं तो कॉल करते हैं आपके मुवाइल फोन की स्क्रीन जो आफ हो जाती है या फिर कभी भी आपके मुवा मुवाइल फोन के सबसे उपर यह जो यहां पर ना प्रोक्सिमेटी सेंसर होता है ठीक है प्रोक्सिमेटी सेंसर के सामने अगर आप जो है कॉल के दौरान अगर आप हाथ को लगाएंगे ना हाथ को उपर से कवर करेंगे प्रोक्सिमेटी सेंसर को तो आपकी डिस्प्ले ज ऐक तो आपको ईसकी आपको तुस्तों आ थैकिए आपको तो आपको चेक करना है और आपका प्रक्सिमिटी जो आपको चेक करना है और यहापके डैमेज नहींध आपका प्रोक्षिमिटी सेंसर के ऊपर चड़ा हुआ नहीं होना चीए तो यहां पर दोस्तों यह जो जो को आपको ऐठीट है तो क्रीक इहांव को पूपटेक्टर को आपकोdar आहीं करेंदे तो हुआ पर दोस्तो आपको आपको एक टरीके और बताता हूं टेकिने मॉल फूnos सिस्टम का अपडेटेट दो आपको सारे लोग जो है सिस्टम की अपडेट जो है अपडेट नहीं करते हैं जिसके वजह से भी यह समस्या आ जाती है तो आपको अपने system update करकर रखना है अगर आपका system update है या नहीं है या आपको check कैसे घरना है यह मापको समझाता हूं तेंगे दोस्तों आपको अपने मुवाईलफून में सैटिंग पेज ओपन करना है आपको नीचे आना है या पर आपको यह option मिल जाएगा नीचे की सेट में सिस्टम अपडेट का इससे स्लेक्ट करना है इसके अंदर अगर आपको कोई भी सिस्टम अपडेट का बटन या option नजर आता है तो आपको इससे जो आपको मुवाईलफून के साइड में यह पावर बटन होता है पावर बटन को आपको उगली से दबा के रखना है इससे क्या होगा स्क्रीन के सामने एक न्यू पेज आजाएगा यहा पर आपको इस पेज में देखे रिस्टार्ट का यह option मिलता है अपने फोन को रिस्टार को रिस्टार्ट करने से азतने है अगर आपको जरुरत लगे तो आपको मोईल स्पीर सिस्टम के अंदर आपको नीचे की साड़ाइब करना है कि आपको अपने फोन को absurd करेंगे तो तो आपको अपनी gmail id और अपना password भी लिखके रख लेना है ठीक है तो यहाँ पर जो आप अपने phone को दुबार से login कर सके उसी gmail id से ठीक है अगर दोस्तों आप अपने mobile phone में यह जो आपका यह जो option होता है बैकप and restore का यह पीछे page पहेंगी system case page में आपको backup and restore का यह option आपको on कर लेना है यह setting on कर लेनी है इसके बाद आप जो है अपने phone को reset करेंगे तो आपको अपना data किसी भी दूसरे device में transfer करने की जुरत भी नहीं पड़ेगी ठीक है जिससे आपका जो data है वो आपकी gmail id login करते ही वह आपी सारा का सारा आ जाएगा ठीक है तो यह मैंने iq mobile की जो service center होता है वहाँ पर आपको अपने phone को दिखा देना है ठीक है वहाँ पर आपको बता देंगे कि आपके जो है phone में क्या दिक्कत है और कैसे ठीक होगी ठीक है तो यह last option बसता है आपको अपने iq mobile के service center जाने के लिए ठीक है